यानी कि उत्तराखंड में सचिवालय रक्षक परीक्षा का पेपर हुआ और उसके जो है हिंदी के आंसर की हम लोग अपलोड कर चुके हैं। और ये वाले जो पार्ट में आंसर की अपलोड हो रही है ये केवल जीएस के दोस्तों, तो आप लोग इसमें अगर अलग अलग तरीके से देखेंगे तो आपको जो है सहूलियत रहेगी। तो जीएस के जो क्वेश्चन थे बड़ा सिंपल से सारे क्वेश्चन थे। इकतीसवां क्वेश्चन देखिए, इसमें इकतीसवें क्वेश्चन में पूछा है निम्नलिखित में से किस उत्पाद के लिए आईएसआई या फिर जो एगमार्क प्रमाण प्रमाणन होता है वो अनिवार्य नहीं है। तो यहाँ पर आपके लिए अलग अलग ऑप्शन थे, एलपीजी था, खाद्य रंग योजक भी था, या फिर पैकेज्ड पेयजल हो गया, या फल और सब्जियाँ हो गया। तो इसमें राइट आंसर आपका हो जाता है जो इसके लिए नहीं था वो डी हो जाता, फल और सब्जियों के लिए। अगला देखिए बत्तीसवें में पूछा है कि लैन को डब्ल्यू ए एन से जोड़ने के लिए किस डिवाइस का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन में थे आपके पास स्विच था, हब था, राउटर था या फिर ब्रिज था। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाता, यानी कि राउटर। अगला क्वेश्चन है तैंतीसवां क्वेश्चन इसमें पूछा है कि वायुमंडल में सर्वाधिक प्रतिशत किस गैस की होती है। तो वायुमंडल में सर्वाधिक जो है ऑप्शन ए यानी कि नाइट्रोजन की जो है सर्वाधिक मात्रा रहती है, तो इसका ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाता। अगला क्वेश्चन था चौंतीसवां क्वेश्चन कि भारतीय जनगणना 2011 के अनुसार भारत में जनसंख्या का घनत्व क्या है। तो चौंतीसवें का राइट आंसर यानी कि ऑप्शन बी तीन सौ बयासी प्रति वर्ग किलोमीटर है, इसका राइट आंसर हो जाता। पैंतीसवां था थर्टी फाइववां क्वेश्चन है कि भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक किसे माना जाता है। तो स्थानीय स्वशासन का जनक, ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो जो लॉर्ड रिपन है इनको स्थानीय स्वशासन का जनक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन था 36 और 36 में आपसे पूछा था कि निम्नलिखित में से किस भारतीय स्थल को जुलाई 2021 में यूनेस्को ने विश्व धरोहर सूची में शामिल किया था। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाता है, यानी कि ऑप्शन डी काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर वारंगल वाला। तो इसको जुलाई 2021 में जो है विश्व धरोहर में यूनेस्को के द्वारा शामिल किया गया है। सैंतीसवां क्वेश्चन है 37 इसमें पूछा है कि एकल संक्रमणीय मत प्रणाली का प्रयोग निम्नलिखित में से किस निर्वाचन में नहीं होता है। यहाँ पर ध्यान देना था कि नहीं होता है, तो 37 का जो राइट आंसर हो जाता है आपका ऑप्शन सी हो जाता, यानी कि लोकसभा का जो निर्वाचन है वहां पर जो है एकल संक्रमणीय मत उस प्रणाली का आयोजन नहीं होता है। अगला देखिए थर्टी एटवां क्वेश्चन है, अड़तीसवां क्वेश्चन कि गाजी मलिक किस नाम से दिल्ली का सुल्तान बना था, या गाजी मलिक के नाम से कौन दिल्ली का सुल्तान बना था। तो 38 का राइट आंसर हो जाता है यानी कि ऑप्शन डी गयासुद्दीन तुगलक आपका। 39 क्वेश्चन देखिए, उनचालीसवें क्वेश्चन में पूछा है कि आधा बाइट के रूप में किसे जाना जाता है। तो 39 का राइट आंसर हो जाता है यानी कि ऑप्शन सी नीबल, नीबल को आधा बाइट के रूप में जाना जाता है। 40 है, 40 में पूछा था कि निम्न में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण दोस्तों नहीं है। तो 40 का यानी कि यहाँ पर पूछा उदाहरण है, तो यहाँ पर आपके देखो एम एस डॉस, उबंटू, एंड्रॉयड, तो ये क्या हो जाती है हमारे सभी क्या है एम एस ऑपरेटिंग सिस्टम के क्या हो जाते हैं उदाहरण हो जाते हैं।
अगला देखिए इकतालीसवां क्वेश्चन है कि भूकंपीय तरंगों को रिकॉर्ड करने वाला उपकरण कौन सा है? तो भूकंपीय तरंगों को रिकॉर्ड करने वाला उपकरण कौन सा हो जाएगा? यानी कि ऑप्शन डी सिस्मोग्राफ हो जाएगा। बयालीसवां क्वेश्चन देखिए, बयालीसवें में पूछा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में उपराष्ट्रपति के पद की व्याख्या की गई है? तो इसका बयालीसवें का राइट आंसर हो जाता है, यानी कि ऑप्शन सी तिरसठवें अनुच्छेद में की गई है। तैतालीसवां क्वेश्चन है, इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूं क्योंकि बड़ा सा क्वेश्चन पूछा है। इसमें पूछा है कि जुलाई 2020 में किए गए संशोधित वर्गीकरण का सूक्ष्म उद्यम की परिभाषा क्या है? तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाता है, यानी कि सी एक करोड़ तक का संयंत्र एवं मशीनरी में निवेश तथा पांच करोड़ तक का वार्षिक कारोबार राइट आंसर हो जाता। चवालीसवां क्वेश्चन था, एक मिनट थोड़ा सा मामला गड़बड़ हो गया, ये वाला चवालीस में देखिए, वर्तमान यानी कि एक मई 2023 में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त पद पर आसीन कौन हुए हैं? तो चवालीसवां का राइट आंसर यानी कि सी हो जाता, राजीव कुमार जी। 45 देखिए, पैंतालीसवें क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि निम्नलिखित में से किसने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया था? तो 45 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा किया गया था। 46 में पूछा है कि 1959 में राजस्थान के शीघ्र पश्चात किस राज्य ने पंचायती राज व्यवस्था को अपनाया था, यानी कि राजस्थान के बाद फिर से छियालीस वाले का आंसर, तो ऑप्शन ए हो जाता आंध्र प्रदेश इसका राइट आंसर। 47 वाला देखिए कि यू आकार की घाटी यानी कि किसके द्वारा निर्मित की जाती है, तो 47 का हो जाएगा यानी कि ऑप्शन बी हिमानी नदियों के द्वारा यू आकार की घाटी बनाई जाती है। 48 है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल की दीवानी कब प्राप्त हुई थी? तो 48 का राइट आंसर यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा सन सत्रह सौ पैंसठ में इसे बंगाल की दीवानी प्राप्त हुई थी। 49 है, हम धरती से जो कच्चा तेल निकालते हैं वह क्या है? तो 49 का जो राइट आंसर हो जाता है इसका हो जाता है दोस्तों ऑप्शन डी, यानी कि दो और चार इसमें सही हो जाता है। दो और चार का मतलब प्राकृतिक संसाधन और गैर नवीकरणीय संसाधन। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, पचासवां क्वेश्चन है। पचासवें में पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सबसे छोटा एवं सूर्य से नजदीक है? तो पचास का राइट आंसर यानी कि सिंपल सा था, ऑप्शन डी हो जाता बुध। इक्यावन में मैं पूछा है आपसे कि मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? तो मौर्य वंश का अंतिम शासक था यानी कि राजा बृहदत्त था, सी राइट आंसर हो जाता। बावनवा क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव पारित किया गया था? तो ऑप्शन यानी कि आपका बी सही हो जाता, जो बंबई अधिवेशन था उसमें भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव पारित किया गया था। अगला देखिए तिरपनवा क्वेश्चन, तिरपनवे क्वेश्चन में आपसे क्या पूछ रहा है कि ऋण के औपचारिक स्रोत में शामिल नहीं है, यहां पर नहीं पूछा है, तो तिरपन का राइट आंसर क्या हो जाता, इन उपरोक्त में से कोई भी नहीं। देखिए ना तो इसमें वाणिज्य बैंक होता है, ना सहकारी, ना फिर ग्रामीण, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए चौवन वाला, चौवन में पूछा है कि स्वर्ण क्रांति यानी कि गोल्डन रिवोल्यूशन किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यानी कि औद्योगिकी या औद्योगिकी से संबंधित है।
और फिर से मामला गड़बड़ हो गया है, इसे हमें ऊपर ले जाना पड़ेगा। ये वाले। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पचपनवा क्वेश्चन है फिफ्टी फाइव वाला। तो पचपनवें क्वेश्चन में पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर मेमोरी की माप इकाइयों का सही आरोही क्रम पूछा है। तो पचपन में इसका क्या हो जाता है, यानी कि जो ऑप्शन ए है K B M B G B और टेराबाइट टी बी तक है ना। अगला देखिए छप्पनवा क्वेश्चन है फिफ्टी सिक्स इसमें पूछा है कि कोका कोला क्या है। तो ऑप्शन में देखिए आपके पास अलग अलग है, तो इसका क्या हो जाता है, यानी कि एक क्या है, बहुराष्ट्रीय कंपनी है। तो ऑप्शन ए छप्पन का सही हो जाता है। सत्तावन में पूछा है कि फ्रांस की राज्य क्रांति जो 1789 का, इसका नारा क्या था। तो 57 का क्या हो जाता है, ऑप्शन ए हो जाता है, इनका था तीन, स्वतंत्रता, भ्रातृत्वता और समानता था। तो ये इसका ऑप्शन ए हो जाता सत्तावन का। अट्ठावन वाले में देखिए चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा, एक मिनट क्या हो रहा है इसमें, मामला ऊपर नीचे जा रहा है। तो हम लोग जो है 58 क्वेश्चन पर थे, ये वाले में अट्ठावनवा क्वेश्चन। अट्ठावन में पूछा है कि चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा संपत्ति के अधिकार को किस अनुच्छेद के अंतर्गत एक सामान्य कानूनी अधिकार बना दिया गया है। तो अट्ठावन का राइट आंसर यानी कि ऑप्शन बी अनुच्छेद 300 क के तहत बना दिया गया है। अगला देखिए 59 वाला क्वेश्चन है और इसमें पूछा है कि भारत में सबसे बड़ी मीठे जल की झील कौन सी है। तो भारत में जो सबसे बड़ी मीठे जल की झील है ये हमारी क्या हो जाती, फिर से हमारा मामला नीचे चले गया है। ये कुछ दोस्तों इसमें जो है दिक्कत हो रही है, टेक्नो टेक्नोलॉजी प्रॉब्लम हो रही है, कोई दिक्कत नहीं है। <coughs> तो हम लोग जो है इस समय यहाँ पर थे जी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा 59 का ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि बुलर झील। और साठवां क्वेश्चन है कि इक्ता जो प्रणाली है या फिर इक्ता व्यवस्था है ये किसने प्रारंभ की थी, तो इसका भी राइट आंसर हो जाएगा इल्तुतमिश के द्वारा। तो यहाँ तक दोस्तों यानी कि हम लोगों ने जो जीएस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे उस पर भी हम लोगों ने आंसर किया, आप लोगों के बीच लेकर आई है। तो आप लोग अपना फटाफट से मूल्यांकन कीजिए। बाकी इसके बाद यानी कि उत्तराखंड और रीजनिंग के आंसर की भी आप लोगों के बीच में जल्द से जल्द हम लोग लाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों इसमें इतना ही है, मिलेंगे नेक्स्ट आंसर की में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।